Treatment of selective mutism disorder, uh, pharmacological and behavioral. So first we will discuss about the uh, pharmacological treatment. Pharmacological treatment में uh, ज़्यादातर जिस तरह हम बात कर रहे हैं कि सेलेक्टिव म्यूटिज़म जो है वो एंजाइटी डिसऑर्डर है, तो एंजाइटी डिसऑर्डर से चूँकि ये रिलेटेड है तो डेफिनेटली इसके लिए आमतौर पर एंटी एंजाइटीज़ जो हैं वो रिकमेंड की जाती हैं। और डिफरेंट रिसर्चेज़ ये भी एक्सप्लेन करती हैं कि जो प्लेसिबो इफ़ेक्ट है और ऐसे बच्चे जिनको एंटी एंजाइटीज़ दी गई थी उनका रिस्पॉन्स ज़्यादा बेहतर था एज़ कम्पेयर टू दोस्त के जिनको प्लेसिबो दिए गए थे। सो अगेन जो एंटी एंजाइटीज़ हैं वो देनी है या नहीं देनी, इट इज़ नॉट समथिंग कि जो आपने डिसाइड करना है, it should be decided by the psychiatrist. लेकिन आपको ये बात पता होनी चाहिए कि कौन सा ग्रुप ऑफ मेडिकेशन जो है वो हम साइकेट्री में इनको देते हैं। Then the behavioural therapy. Behaviour therapy के अंदर आ, बहुत सारी टेक्निक्स यूज़ की जाती हैं जिसमें से हम थ्री को डिस्कस करेंगे करेंगे। सब number one is the gradual exposure. Gradual exposure जो है वो हम आ, इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि बच्चा चूँकि फियरफुल होता है एक सिचुएशन से, ठीक है। आ, से हम कह रहे हैं कि वो क्लासरूम में जाकर बोल नहीं पा रहा, तो हमने क्या करना है कि हमने बच्चे के साथ बैठ के एक हायरार्की बनानी है और उस हायरार्की में देखना है कि उसको सबसे कम डर किस सिचुएशन में लगता है। से वो ये कहता है कि अगर आ, मेरे नेबरहुड में से कोई आ जाए तो वो मेरे लिए सबसे लीस्ट थ्रेटनिंग सिचुएशन है। तो हम क्या करते हैं कि ग्रेडेड एक्सपोजर में या ग्रेजुअल एक्सपोजर के अंदर हम ये करेंगे कि सबसे पहले उसका जो नेबर में से जो भी फ्रेंड है उसका आ, या कोई आ, आ, कोई भी शख्स जो है उसको हम थेरेपी में बुलाएंगे और फिर हम ये देखेंगे कि वो बच्चा उस बच, उसके साथ इंटरेक्ट करना शुरू कर रहा है या नहीं कर रहा। इस दौरान डेफिनेटली उस बच्चे को एंजाइटी मैनेज करने के लिए हम डीप ब्रीदिंग भी सिखा सकते हैं, उसको प्रोग्रेसिव मस्कुलर रिलैक्सेशन एक्सरसाइज भी सिखाई जा सकती है। तो ये चीज़ें जो हैं हम उसके साथ ग्रेजुअल स्टार्ट करेंगे। उसके बाद से वो कहता है कि मेरा स्कूल का कोई फ्रेंड आ जाए मैं उसके साथ बैठ सकता हूँ, फिर आप उसको लेकर आओगे, ठीक है। तो हम ग्रेजुअल मूव करेंगे एक्सपोजर की तरफ, यहाँ तक कि जो एक्सट्रीम उसको एंजाइटी होती है, जिस तरह जो कोई क्लासरूम की सेटिंग है कि वहाँ पर वो नहीं बोल सकता, तो बिल्कुल एंड के अंदर हम उसको उस सिचुएशन में लेके जाएंगे, उधर एक्सपोज करेंगे और हम उसको कहेंगे कि वो उस वक्त तक उस सिचुएशन में रहे जब तक कि वो अपनी एंजाइटी को मैनेज नहीं कर पाता। तो ये चीज़ जो है ये ग्रेजुअल होती है, बहुत आहिस्ता आहिस्ता बेबी स्टेप्स उठाकर आप उसके बिहेवियर को बेटर करते हैं। Then shaping.
शेपिंग में क्या होता है कि फॉर एग्ज़ाम्पल हम ये कह रहे हैं कि हम उसके नेबर से किसी को बुलाएंगे। अब पहले की सिचुएशन ये थी कि बच्चा नेबर में से अगर कोई आता था तो उसको देखकर ही उठ के चला जाता था, ठीक है। अब अगर वो बच्चा बैठ रहा है, ठीक है, और वो बैठ रहा है तो हम उसको भी रीइंफोर्स करेंगे, उसके बैठने को ही रीइंफोर्स करेंगे, यानी successive approximation of the behaviour जो कि उसको लीड करेगा टुवर्ड्स विच बिहेवियर, जो कि हमारा अल्टीमेट गोल है। अल्टीमेट गोल क्या है कि नेबर में से जो भी कोई शख्स आए, the child should communicate to that person, ठीक है। तो अगर वो सिर्फ वहाँ बैठ ही रहा है तो हम उस बिहेवियर को भी रीइंफोर्स करेंगे। नेक्स्ट टाइम अगर वो सिर्फ नोड कर रहा है, ठीक है, नोडिंग के थ्रू वो जवाब दे रहा है, तो हम उसे भी रीइंफोर्स करेंगे। इस तरह हम ग्रेजुअली जो है वो उसका बिहेवियर शेप करना शुरू करेंगे। Then we can use the symbolic modelling. Symbolic modelling क्या होती है कि हम उसको ये दिखा सकते हैं कि टीवी में जिस तरह आप उसको टीवी ऑन कर दो, आप डिफरेंट कार्टून्स दिखा दो और फिर आप उसको ये कहो कि जी ये डिफरेंट कार्टून्स हैं, ये टीवी है और इसके अंदर जो है लोग आ, किस तरह कम्युनिकेट कर रहे हैं, कार्टून करेक्टर, स्कूल का एक सेटअप क्या होता है, कोई मूवी आप उसको इस तरह दिखाओ जिसके अंदर बच्चे स्कूल में बैठे हुए हैं, वो पढ़ रहे हैं, टीचर उनको पढ़ा रही है। जिस तरह सेसमी स्ट्रीट आपको याद होगा, एक कार्टून होता था, अभी भी है, आप वो देख दिखा सकते हो बच्चे को, जिसके अंदर वो आ, देखे कि क्लास में किस तरह पढ़ा जाता है और किस तरह बच्चे जो हैं वो आपस में इंटरैक्ट करते हैं। तो these are the things which we can use, but these are only few things. There are wide range of therapies और टेक्निक्स to manage this problem. तो आप उसमें से कोई भी चीज़ जो है वो यूज़ कर सकते हो। Thank you.